जो काम कोहली, पांड्या जैसे खिलाड़ी नहीं कर पाए, वो भारत की शहजादियों ने कर दिया। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत की बेटियों ने ढाया कहर, पाकिस्तानी खिलाड़ी चारों खाने चित। एक बेटी ने युवराज की तरह छक्कों की कर दी बरसात, दूसरे के सामने बॉलिंग करने से डर रहे थे गेंदबाज। भारतीय लड़कियों की पारी देखकर लोगों को याद आ गई वीरेंद्र सहवाग और सचिन तेंदुलकर की जोड़ी। जी हाँ, भारतीय टीम के दिग्गज खिलाड़ियों की अगर बात की जाए तो Virat Kohli, रोहित शर्मा और हार्दिक पांड्या जैसे खिलाड़ी जब मैदान पर होते हैं तो भारतीय क्रिकेट प्रेमी निश्चिंत होकर मैच का आनंद लेते हैं। लेकिन जब इंडिया और पाकिस्तान से मुकाबला होता है वर्ल्ड कप जैसे बड़े टूर्नामेंट में और पाकिस्तान से इंडिया हार जाती है तो हर भारतीय फैंस का दिल टूट जाता है। लेकिन उस पुरानी कसक को दूर करने के लिए भारत की बेटियों ने पाकिस्तान की ऐसी पिटाई कर दी कि मैदान पर पाकिस्तानी खिलाड़ी गेंदबाजी करने से कतरा रहे थे। भारत की एक बेटी जिसने बल्ले से ऐसी कुटाई कर दी कि हर किसी को वीरेंद्र सहवाग और सचिन की जोड़ी दिखाई दे रही थी। इन दोनों खिलाड़ियों ने अपने बल्ले से ऐसा कहर बरपाया कि पाकिस्तानी गेंदबाज उल्टी सीधी गेंद फेंकने लगे, जिसका नतीजा ये हुआ कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप में भारत से बुरी तरह हार गया। तो चलिए बताते हैं दिलचस्प मुकाबले में भारत की बेटियों ने क्या क्या कमाल किया जो रोहित शर्मा की टीम नहीं कर पाई। भारतीय टीम ने रविवार को महिला टी वर्ल्ड कप में जीत के साथ अपने अभियान की शुरुआत की। भारत का पहला मुकाबला चिर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान से था। यह मैच केपटाउन के न्यूजीलैंड में खेला गया। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान ने 20 ओवर में चार विकेट पर एक सौ उनचास रन बनाए। जवाब में भारत ने उन्नीसवें ओवर में तीन विकेट गंवाकर लक्ष्य हासिल कर लिया। भारत ने महिला टी वर्ल्ड कप में अपने ओपनिंग मैच में चिर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान को सात विकेट से हरा दिया। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान ने 20 ओवर में चार विकेट गंवाकर एक सौ उनचास रन बनाए थे। ये टी में पाकिस्तान का भारत के खिलाफ सबसे बड़ा स्कोर रहा। बिस्माह मारूफ ने पचपन गेंदों में नाबाद अड़सठ रन और आयशा नसीम ने पच्चीस गेंदों में नाबाद तैंतालीस रनों की पारी खेली। जवाब में भारत ने उन्नीसवें ओवर में तीन विकेट गंवाकर लक्ष्य हासिल कर लिया। आखिरी तीन ओवर में भारत को जीत के लिए अट्ठाईस रनों की ज़रूरत थी। हालाँकि रिचा और जेमिमा के मन में कुछ और ही था। अठारहवें ओवर में रिचा ने लगातार तीन चौके जड़कर पहले मैच का रुख बदला। इसके बाद उन्नीसवें ओवर में जेमिमा ने तीन चौके जड़कर टीम इंडिया को जीत दिला दी। उन्नीसवें ओवर की आखिरी गेंद पर जेमिमा को अर्धशतक के लिए एक रन की ज़रूरत थी। उन्होंने चौका लगाकर अपना अर्धशतक भी पूरा किया और टीम इंडिया को जीत भी दिलाई। ये जेमिमा के टी करियर का दसवां अर्धशतक रहा। जेमिमा अड़तीस गेंदों में तिरपन रन और ऋचा बीस गेंदों में इकतालीस रन बनाकर नाबाद रही। जेमिमा ने अपनी पारी में आठ चौके लगाए, जबकि ऋचा ने अपनी पारी में पाँच चौके लगाए। दोनों के बीच चौथे विकेट के लिए नाबाद अट्ठावन रनों की साझेदारी हुई। जेमिमा को प्लेयर ऑफ़ द मैच चुना गया। भारतीय टीम अब अगला मैच पंद्रह फरवरी को वेस्टइंडीज के खिलाफ खेलेगी। ग्रुप बी में इस जीत के साथ टीम इंडिया दो अंकों के साथ दूसरे स्थान पर पहुँच गई है। इंग्लैंड की टीम दो अंक और बेहतर रन रेट के साथ टॉप पर है। वहीं पाकिस्तान चौथे नंबर पर है। पाकिस्तान की टीम पंद्रह फरवरी को आयरलैंड से भिड़ेगी। बता दें कि भारत पाकिस्तान के ये मुकाबला आखिरी समय पर बेहद रोचक हो गया था। मात्र नौ गेंदें बची थी और तेरह रन बनाने थे। ऐसे में पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने भारत को चारों तरफ़ से घेर रखा था, लेकिन भारत की दो बेटियों ने शेर की तरह दहाड़ते हुए पाकिस्तानी खिलाड़ियों पर टूट पड़ी और बल्ले से ऐसी आतिशी बल्लेबाजी की जैसे मैदान पर लग रहा था युवराज सिंह जैसे दिग्गज खिलाड़ी खेल रहा हो। इस शानदार मैच का स्टेडियम में बैठे सभी खिलाड़ियों और फैंस ने बहुत लुत्फ उठाया। जैसे ही भारत ने यह मुकाबला जीता, वैसे ही सोशल मीडिया पर मीम्स की बाढ़ आ गई।